तो लास्ट एपिसोड में आप लोगों ने देखा होगा कि मिस्टर बोन ने स्टीव को बताया था कि अगर तुमें इन डॉकेट को चलाना है तो तुमें सबसे पहले इनके अंदर फ्यूल बर नहीं होगी और कैसे भी करके स्टीव को उपर जाना था क्योंकि जिन ने के फ्यूल नल और एंटिटी 303 के पास थी लेकिन स्टीव हीरो ब्राइन को लेकर उनके पास पहुंच गया हीरो ब्राइन पीचे अटो एंटिटी 303 आ गया कहीं उसने देख ने ने अभी तक हमें देख आने हीरो ब्राइन उसके हाथ में उसका कतरनाक वेपन भी है तुम प्लीज थोड़ा पीचे अट जाओ हीरो ब्राइन अब क्या होगा लेकिन शोर बिल्कुल मत करना क्योंके वो दोनों हमारे बिल्कुल साथ हैं अगर वो यहाँ आगे तो क्या होगा लेकिन एक मिनिट नल के हाथ में उसके खतरनाक सौड के साथ साथ उन रोकेट का फ्यूल भी है ओ माई गॉड गाइस हमें इन को रोकना होगा क्योंके अगर ये लोग उन रोकेट तक पहुंच गये ये शांती से काम लेना होगा क्योंके हीरो ब्राइन हमारे साथ हैं और जब तक हीरो ब्राइन हमारे साथ हैं वो दोनों हमारा कुछ नहीं बिगाड सकते लेकिन वो लोग भी बहुत पावरफुल हैं क नल गया, Entity 303 भी यहां देख रहे हैं उसको शाक तो नहीं हो गया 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 हिरू ब्राइन शांत हो जाओ शांत, एक एक मिनिट मैं देखता हूं पहले, हिरू ब्राइन हमें कैसे भी करके इन दोनों को रोकना होगा क्योंकि अगर ये लोग मून पर पहुँच गए तो ये पूरी माइनक्राफ्ट को तबहो बरबाद कर देंगे क्योंकि ये लोग बहुत पावरफुल हो जाएंगे लेकिन हमें शांती से एक मिनिट, रुको अभी वहा मत जाओ यहां पर एक रोम है, जो कि लास्ट एपिसोड में यहां पर हमने देखा था ना कि उन रॉकेट की फ्यूल थी यहां पर ओ माइग गॉड हीरो ब्राइन मुझे लगता है कि नल और एंटिटी 303 ने फ्यूल उठा ली यहां से उन रॉकेट की और अब वो जाएंगे सीधा उन रॉकेट की तिरफ लेकिन एक मिनटी इंचैस्ट में देखते हैं कि शाहिद यहां पर रखी हो लेकिन नहीं ओ माइग गॉड हीरो ब्राइन तुम बिल्कुल रेडी रहना क्यूंकि अब वो टाइम आ चुका है कि हम उन दोनों दरिंदों को माइनक्राफ्ट से हमेशा मेशा के लिए खतम कर दें तो गाइस हीरो ब्राइन तो बिल्कुल तयार है एक बहुत ही बड़ी जंक के लिए और हीरो ब्राइन का कहना है कि इस बार चाहे कुछ भी हो जाए चाहे मुझे अपनी जान पर भी खेलना पड़े मैं उन दोनों को किसी भी हलत में रोकेट तक नहीं पहुंचने दूँगा लेकिन आप लोगों को क्या लगता है कि हीरो ब्राइन ज्यादा पावर्फुल है हीरो ब्राइन अराम से शूर मत करना और वो लोग मुझे लगता है कि यहीं पर ही होंगे हीरो ब्राइन अंदर आजाओ ओ माई गोड हीरो ब्राइन यहाँ पर देखो यहाँ पर तो पारकॉर टाइप कुछ बना हुआ है और दूसरी साइड से भी कितनी खतरनाक रास्ते किसने बनाए होंगे लेकिन हीरो ब्राइन तुम घबराना बिल्कुल भी मत शायद उपर वाले ने हमारी जिंदकी ऐसे ही लिखी थी अब हम करें तो क्या करें यह मुश्किले है हमारी जिंदकी ओके यहाँ पर देखो एक और बिटो हो रहा है भाई सहाब लेकिन यह ओपन क्यों नहीं हो रहा ओके यहाँ पर एक की भी है लगता है यह चाबी हीरो ब्राइन देखो अब हमें एक और रास्ता मिला है मुझे पूरा यकीन है कि नल और एंटिटी 303 इसी रूम के अंदर है और हमें कैसे भी करके उनसे वो फ्यूल वापस लेनी है लेकिन बस तुम एकदम तयार रहना कुछ भी हो सकता है बस मेरे पीछे रहो एक मिनिट गाईस पता नहीं क्या हो हीरो ब्राइन जल्दी जल्दे हो ये कि ये कौन है व्माइज़ गाड कैस ये तो कोई skeleton टाइब लगते है और ये परी आरमी है लेकिन हीरो ब्राइन मारो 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 अपने पावास से मारो इसको व्माइज़ कैस हीरो ब्राइन की पावर मेरे उपर गिर गी माइज़ देखो, हीरो ब्राइन, ओ शिट शिट, बड़ी मुश्किल से रिकवर कर रहे है, भाई, साब मेरी शेल्ड पे टूट चुकी है, भाई, बहुत ही गंदा डेमेज देद, एक मिनिट, यहां पर एक सौड भी है, और बाकी के वेपन का है, इतनी सारी आइटम फ्रेम के अंदर, एक मिनिट, यह वाली सौड मुझे बहुत ही पावरफुल लगती है, पता नहीं किसकी है, लेकिन, हीरो ब्राइन, मैं सोच रहा हूँ कि मैं इसको अपने पास ही रखता हूँ, और अब यहां से निकलो जल्दी करो, क्योंकि देखो, अभी हम जाएंगे मून पर बस एक बा एक रास्ते पर तो गए होँगे, या तो इस तरफ या उस तरफ, अब मैं सोच रहा हूँ कि एक तरफ से तुम यहाँ पर खड़े हो के उन दोनों का ख्याल रखना, और इस तरफ से मैं जा रहा हूँ आगे, क्योंकि अगर वो इस रास्ते पर होँगे, तो मैं उन पर नज के तो क्या होगा, प्लीज, प्लीज, ओ, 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 बच गए यार, कितनी कतरनाक बार को रहे, अगर जरास अभी मेरा पैर से लिप हुआ तो, अभी तो मेरा कुछ नहीं बचने वाला भाई, पूरा लावा है नीचे, लेकिन अभी तक आप लोगों ने स्टीव के लिए इस च कोमेंट में बताना सबी लो, लेकिन मैं कैसे भी करके इसको पार कर लिया हूँ अभी तो, लेकिन आप पता, हीरो ब्राहिन, यार, मेरी इतनी चिंदा मत करो, ओ, आगे एक डोर है, एक मिनिट मैं सको ओपन करता हूँ, और ये मैं कहां पर आगे, ओ, भाई साब, ये तो एक अलगी दुनिया है, लेकिन एक मिनिट हमें शोर बिलकुल नहीं करना, क्योंकि इस जगा के बारे में हमें कुछ भी नहीं पता, और यहां पर रूम भी है, जिसके अंदर कुछ, कुछ बकिट है, एक मिनिट कहीं, ये तो उन रोकेट का फ्यूल तो नहीं, एक मिनिट आगे चल के देखते हैं, और यहां पर भी कुछ रूम है, जो बन है, मिलकुल, भाई साथ, किसकी बेस हो सकती है, ये ये जगा वैसे बहुत खुबसुरात है, लेकिन मुझे पता नहीं, डर क्यों लग रहा है, गाईस, और ये वल्लूम है, पता नहीं, इसके अंदर क्या हो सकता एक मिनिट, यहां पर तो कुछ बकिट्स हैं, लेकिन पता नहीं, इनके अंदर है क्या, मुझे तो ऐसा लग रहा है, कहीं ये उन रॉकेट का फ्यूल तो नहीं, एक मिनिट उतार के देखते हैं, कि आकर ये क्या है, हे, फ्यूल बकिट, इसका मतलब ये फ्यूल उन रॉके पता नहीं, वो क्या था, लेकिन यहां पर बहुत सारी बकिट हैं, और मुझे ये नहीं पता कि उन रॉकेट के अंदर एक बकिट काफी है, यह सारी फ्यूल उनके अंदर जाएगी, भाई साब, दस की, दस बकिट मैंने यहां से चुरा ली हैं, और अभी हमें यहां से निक मَट करके यह जल्दी निकलना होगा, जल्दी हो, ओ माइगोड, शिट, शिटू लोग अपनी कैसे भी करके जन बचाएगे, जल्दी निकलना होगा, जल्दी Bem-त ओ, जल्दी हो, जल्दी हो, जो बीच निकल आये हैं, लेकिन गाइस, हीरो ब्राइन का मैं आपको बताओं, हीरो ब्राइन बिल्कुल भी, टयार नहीं था वापास आने के लिए है, ओ, ओ भाई साहब, हीरो ब्राइन का जंप देखो, हीरो ब्राइन ये कहना थे के, आज मैं कहानी खतम कर दूंगा नल और एंटिटी 303 की लेकिन मैंने सोचा कि अभी हीरो ब्राइन के पास कोई पावर्फुल वैपन भी नहीं है क्योंकि उनके पास बहुत हीरो ब्राइन वो देखो हीरो ब्राइन यही है वो होगा लाला जो हमारे वर्ल्ड में है और यह बिल्कुल नल की तरह दिखता है और पता अभे नहीं हीरो ब्राइन अब नीची बैटो नहीं यार हीरो ब्राइन इस होगा लाला से लड़ना इतना असान नहीं है क्योंकि इसके मेन पावर है यह 40-50 ब्लोक का एक जैंप मारता है और अगर यह किसी को एक हिट मारता है तो 10-15-20 ब्लोक तरह कम दूर जाके गिरते हैं मतलब वर्लाल यह बहुत ही पावरफुल है हीरो ब्राइन देखो अभी बिल्कुल गुसा मत करो हीरो ब्राइन नहीं वो देख लेगा हीरो ब्राइन प्लीज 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 हीरो ब्राइन शान दो जाओ यार अभी हमारे पास अभी हमारे पास वैपन नहीं हो नल ओन एंटिटी त्री जिरो तो गैस अभी तो मैं कैसे भी करके हीरो ब्राइन को वापस अपने गार ले आया हूँ जिन जिन आज बहुत ही बड़ी लड़ाई होने वाली थी हीरो ब्राइन नल एंटिटी 303 और साथ में हुगा लाला और हीरो ब्राइन की भी लेकिन मैंने बहुत ही मुश्किल से हीरो ब्राइन को रोक लिया क्योंकि उसके पास कोई पावरफुल वैपन नहीं है और जिन ये देखो ये है उन रोकेट की फ्यूल जिन का इंतजार हमें बहुत बरसों से था और वो फ्यूल अब हमें मिल चुकी है और देखो जिन ये काम तो बहुत ही खतरनाक है और मैं इसमें तुमारी तुम लोगों की जान नहीं गसिटना चाता और इसलिए मैं चाहता हूँ कि मून पर मैं अकेले ही जाऊंगा क्योंकि ये मिशन बहुत ही खतरनाक है और ऐसा भी हो सकता है कि ये हम तीनों की आखरी मुलाकात हो क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि शायद मैं वापस लोट के ना हूँ लेकिन बस तुम हीरो ब्राइन का साथ मच चोलना और इसको बाहर मच जाने देना अभी क्योंकि होकलाला और नल एंटिटी 303 एक साथ भी मिल सकते है और अभी मैं यहां से थोड़ा खाना लेता हूँ गाईस और यहां से शील्ड भी लेता हूँ जिन बस तुम हीरो ब्राइन का ख्याल लगना हूँ और अब मैं निकल रहा हूँ मिस्टर बोन के पास मतलब रॉकेट के पास और गुडबाई जिन तो गैस मैं अभी निकल चुका हूँ एक खतरनाक मिशन के लिए और इसमें हमारी जान भी जा सकती है तो फाइनली गाइस मैं उन रॉकेट तक पहुंच चुका हूँ लेकिन हमें कैसे भी करके जल्दी उन रॉकेट के अंदर फ्यूल डालके उड़ना होगा यूँके नल और एंटिटी 303 यहां पर आते ही होंगे उन्होंने हमें देख लिया था और फ्यूल उनको सीधा पता चलेगा ओके लेकिन एक मिनिट मिस्टर बॉन कहां पर गए गाइस आपने देखा होगा ना कि लास्ट एपिसोड में मिस्टर बॉन ने हमें कहा था कि जब तक तुम नहीं आओगे तो मैं इस जगा से नहीं हिलूँगा इसका मतलब कहीं नल और एंटिटी 303 को यह तो नहीं शक हो गया कि मिस्टर बॉन ने हमें इन रोकेट का पता बताया था और उन्होंने गुसे से उस बिचारे को मार दिया हो सच में गाइस मुझे बहुत ही डल लग रहे हैं और मैं यहाँ पर जादा देर नहीं डुक सकता ऐसा हो सकता है कि वो दोनों यहाँ पर आस पास हो और कौन सा रोकेट इस रोकेट में चलते हैं रेड़ वाले में क्योंकि यह बढ़ा है और फाइनल्य इसके अंदर फियूल डल रही है और यहाँ पर यह आप देख सकते है दीरे दीरे फियूल ओकेट कितला बगत है और अब इसको हटाते हैं और दूसरी रखते हैं अभी इस रोकेट की टैंकी फुल हो रही है गाइस मैंने कभी सपने भी नहीं सोचा था कि मैं कभी मून पर जाऊंगा और फाइनली 100% फुल हो चुकी है टैंक की और बस अभी हमें इस रॉकिट के अंदर बैठना है और बटन प्रेस करना है और ये हमें लेके उपर मून पर चला जाएगा पता